हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। मैं हूं ताज और आप देख रहे हैं TechDxb. आज की इस video में हम लोग देखेंगे कि CCTV drawing को किस तरह से रीड किया जाता है और इस ड्राइंग को रीड करते हुए मैं आपको CCTV system के बारे में बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की video. ये जो सामने आप देख रहे हो ये है हमारा CCTV का एक ड्राइंग, जिसके राइट साइड डाउन कॉर्नर में हम लोग देख सकते हैं कि इसमें ड्राइंग का नाम और ये सारा कुछ इसका डिटेल लिखा हुआ है। ये है हमारा एक ब्लॉक ए का प्राइमरी बिल्डिंग का CCTV का layout और इसमें जो सबसे ऊपर वाला ड्राइंग है वो है हमारा ग्राउंड फ्लोर का ड्राइंग और उसके बाद जो है हमारा फर्स्ट फ्लोर और रूफ फ्लोर का ड्राइंग है, जैसा कि आप देख सकते हो। तो सबसे पहले हम ऊपर में देखते हैं, ये देखो लिखा हुआ है block A ground floor primary building, उसके नीचे जो है हमारा block A first floor primary building और उसके बाद जो है हमारा block A roof floor primary building. तो इसमें जो है तीन ड्राइंग आपको नजर आ रहा है सामने। तो सबसे पहले हम लोग ग्राउंड फ्लोर पर आते हैं और इसके जो है इसमें हम लोग देखते हैं कि कुछ लीजें, कुछ जो है हमारा गोल गोल camera दिख रहा है और कुछ डिफरेंट टाइप का कुछ कुछ चीज़ दिख रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग लीजेंड पे आते हैं, जिसको हम लोग सिंबल भी कहते हैं। तो यहाँ पर आप देखो कि यहाँ पे CCTV symbol यहाँ पर लिखा हुआ है। इसमें आपको जो है यहाँ पर फिक्स dome camera लिखा हुआ है, जो राउंड कलर का जो है मतलब राउंड जो है शेप का, वो हमारा dome camera है। उसके बाद जो है हमारा ये दूसरा जो है आपको फिक्स्ड camera लिखा हुआ है, इसको हम लोग bullet camera कहते हैं। ये जो है वाटर प्रूफ ऐसे लिखा हुआ है यहाँ पर कि जो हम लोग आउटसाइड में लगाएंगे वो वाटर प्रूफ होगा। उसके अलावा जो bullet camera है वे face recognition camera जहाँ पर है वो रेड कलर का है। Camera car plate number recognition ANPR camera जिसको हम लोग कहते हैं कि वो हमारा ग्रीन कलर का है bullet camera. और उसके बाद हमारा CCTV junction box है और सेंट्रल एक्सेस कार्ड रीडर लिखा हुआ है यहाँ पर। तो ये तो हमारा सिंबल हो गया। तो हम लोग सबसे पहले देखते हैं कि जो हमारा dome camera है वो इंडोर में हम लोग यूज़ करते हैं, तो वो camera हम लोग देखते हैं। और dome camera जनरली हम लोग सीलिंग में लगाते हैं, फॉल सीलिंग में लगाते हैं। तो यहाँ पर आप देखो जैसे कि हम लोग राइट साइड से शुरू करते हैं तो यहाँ पर आपको देखो इस जो हमारा एक एरिया है जो कि हमारा जनरल स्टोर लिखा हुआ है, जनरल साइंस लैब लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हमारा साइंस लैब में ये dome camera लगा हुआ है जैसा कि आप देख सकते हो। और यहाँ पर देखो लिखा हुआ है कहाँ जा रहा है ये, तो to CCTV J B G F, J B का मतलब जंक्शन बॉक्स, ग्राउंड फ्लोर पे जो इसका जंक्शन बॉक्स है वहाँ जा रहा है। उसके बाद यहाँ पर देखो ये, ये क्या लिखा हुआ है, twenty five M M P V C conduit with cat six cable. Camera के लिए जो केबल हम लोग यूज़ करते हैं वो कैट सिक्स केबल यूज़ करते हैं। और यहाँ पर जो ये camera से डायरेक्ट जो है जो हमारा या तो हमारा मेन ये जो होगा हमारा मेन कंट्रोल रूम होगा या सेपरेट सेपरेट आईडीएफ हम लोग एक एरिया में बनाते हैं। तो वहाँ पर अगर आईडीएफ हम लोग बनाएंगे तो आईडीएफ तक ये जो है camera का केबल हमारा जाएगा, क्योंकि हमारा camera जो कैट सिक्स केबल होता है जनरली हम लोग 90 मीटर तक ही फॉलो करते हैं। अब बहुत बड़ा एरिया जैसे रहेगा, लेट से 200 मीटर या 250 मीटर रहेगा, तो उस केस में हम लोग सेपरेट जो है आईडीएफ बनाते हैं और उसके बाद जो है 90 मीटर तक के केबल को हम लोग एक जगह पर टर्मिनेट करते हैं। वहाँ पर जो है हम लोग patch panel लगाएंगे और उसके बाद स्विच लगाएंगे और वहाँ पर जो स्विच जो है वो फाइबर ऑप्टिक केबल से कनेक्ट होगा एक दूसरे से और फिर वो मेन कंट्रोल रूम में जाएगा। मेन कंट्रोल रूम में हमारा मॉनिटर रहेगा। मॉनिटर हम लोग दूसरे जगह भी रख सकते हैं, जैसे कि हम लोग सिक्योरिटी रूम में या प्रिंसिपल रूम में या कोई एक अथॉरिटी वाला जैसा जगह है वो हम लोग वहाँ पर रख सकते हैं मॉनिटर। मॉनिटर एक सेपरेट जगह हो सकता है और सारा जो टर्मिनेशन का केबल वो अलग जगह पर हो सकता है। तो यहाँ पर हम लोग ये दूसरा कैमरा इसके बगल में देखते हैं। ये जो है हमारा bullet camera है, ये आप देख सकते हो, ये हमारा स्टेयर केस में लगा हुआ है वाल पर और यहाँ पर भी वही चीज़ लिखा हुआ है, CCTV जंक्शन बॉक्स में यहाँ से केबल जा रहा है। उसके बाद ये जो कैमरा है हमारा dome camera है जो कि हमारा कॉरिडोर में लगा हुआ है, ये भी कॉरिडोर में लगा हुआ है। उसके बाद यहाँ पर हम लोग आते हैं आईसीटी लैब में एक कैमरा लगा हुआ है, ये हमारा dome camera है। उसके बाद यहाँ पर हमारा ये जो है ये भी कैमरा हमारा कॉरिडोर में लगा हुआ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि रिसेप्शन में जो है ये देखो ये कैमरा हमारा लगा हुआ है face recognition camera. मतलब रिसेप्शन में कोई भी आदमी आएगा तो उस उनके लिए स्पेशल टाइप का कैमरा चाहिए जो कि पुलिस रिक्वायरमेंट होता है कि आपको face recognition camera लगाना होता है। तो यहाँ पर face recognition camera लगा हुआ है रेड कलर का, जैसा कि आप देख सकते हो। उसके बाद ये है हमारा एलसी रूम और ये देखो ये कैमरा हमारा जो है यहाँ पर वाल पर लगा हुआ है, तो ये हमारा जो बुलेट टाइप का कैमरा है, ठीक है। जनरली मेजोरिटी में जो है जो बुलेट टाइप का कैमरा होता है वो थोड़ा लंबा दिखता है, जैसा कि आपको फोटो ये पिक इसमें ड्राइंग में भी दिख रहा है, लंबे टाइप का होता है। और डोम जो होता है वो राउंड टाइप का डोम के शेप का होता है, जैसा कि आपको डिज़ाइन में भी सेम शेप में ही दिख रहा है, ठीक है। लिफ्ट के अंदर भी एक कैमरा लगा हुआ और ये सारा जो है ये देखो सी एल सी रूम का मतलब लो करंट रूम है, इसके अंदर हमारा CCTV जंक्शन बॉक्स है। यहाँ पर CCTV जंक्शन बॉक्स में सारे केबल का टर्मिनेशन जो आपका हो रहा है वो यही हो रहा है, मतलब ये पूरे जो ग्राउंड फ्लोर का केबल का जो टर्मिनेशन हो रहा है वो यहाँ पर जंक्शन बॉक्स में आ रहा है। जंक्शन बॉक्स में आने के बाद यहाँ पर हम लोग का ही एक जो है हम लोग कैबिनेट लगाएंगे। ये जो कैबिनेट का साइज़ होता है वो डिटरमिन किया जाता है कितना केबल आ रहा है उस हिसाब से। तो अगर ज़्यादा केबल है तो हम लोग उस हिसाब से करते हैं। मैक्सिमम जो कैबिनेट होता है हम लोग यूज़ करते हैं फोर्टी टू you cabinet होता है, बट कैमरा के लिए जनरली ट्वेल्व यू कैबिनेट या फिर सिक्स ट्वेल्व यू या फिफ्टीन यू या ट्वेंटी सेवन यू कैबिनेट हम लोग यूज़ करते हैं साइज़ के हिसाब से। जैसे अगर सिर्फ छोड़ पार्शियली जैसे आईडीएफ है तो जनरली ट्वेल्व यू कैबिनेट में हमारा काम हो जाता है, ठीक है। तो आपको ये चीज़ आपको क्लियर समझ में आ गया होगा। ये हमारा ग्राउंड फ्लोर का हो गया। उसी तरह फर्स्ट फ्लोर का जो है, फर्स्ट फ्लोर का भी आपको जो है सारा कैमरा जो है वो एक जगह पर ही जा रहा है। ये देखो एलसी रूम आपको नज़र आ रहा है और जंक्शन बॉक्स यहाँ पर आपको CCTV जंक्शन बॉक्स नज़र आ रहा है फर्स्ट फ्लोर पर। उसके बाद हमारा जो है रूफ फ्लोर का जो कैमरा है वो भी वहीं जाएगा। यहाँ पर आप देखो कि CCTV जंक्शन बॉक्स में फर्स्ट फ्लोर पर जा रहा है। रूफ पर जो है सब वेदर प्रूफ वाला कैमरा जो है bullet camera ये आपको लगा हुआ है। ये ओपन एरिया में जो है ये देखो bullet camera वाल पर लगा हुआ है।
ये, ये सारा जो है इधर भी आपको वाल पे लगा हुआ है, ठीक है। तो ये जो है ये हमारा एक ब्लॉक का है, तो एक ब्लॉक में हमारा एलसी रूम में एक आईडीएफ बना हुआ है। तो सारा जो कैट सिक्स ए के, कैट सिक्स केबल जो camera के लिए हम लोग यूज़ किया, यहाँ patch panel में यहाँ पे टर्मिनेट होगा और उसके बाद जो है यहाँ पर स्विच लगेगा और ये जो मेन जो कंट्रोल रूम से कनेक्ट होगा वो फाइबर के थ्रू कनेक्ट होगा, जो कि हमारा सर्विस ब्लॉक में, तो फाइबर के थ्रू कनेक्ट होगा। और उसके बाद जैसे और जो दूसरा ब्लॉक है बी सी डी ई, वो सारे जो है सेपरेट सेपरेट ब्लॉक जो है फाइबर से कनेक्ट होंगे और उसके बाद जो है वहाँ पर जो है हम लोग camera का जो है nvr रखेंगे और उसके बाद रिकॉर्डिंग भी वहीं पर होगी और ये जो मॉनिटर होता है वो हम लोग सिक्योरिटी रूम में रखेंगे। तो इस तरह से वो जो है हमारा सिस्टम चलता है। अगर छोटा ऐसा कोई एक छोटा ऐसा एरिया लेट से अगर सिर्फ इतना छोटा ही ऐसा एरिया रहता तो उस केस में जो है बस एक जगह पे हमारा टर्मिनेशन होता, वहीं पर हमारा nvr भी रहता और वहीं पर जो है हार्ड डिस्क ये सारा कुछ रैक में वहीं पर रहता, यूपीएस भी वहीं पर रहता और वो इस तरह से टर्मिनेट हो जाता। और CCTV जो है, CCTV का जो मॉनिटर है वो उस एरिया में भी हम लोग रख सकते हैं और कहीं और भी रख सकते हैं। तो इस तरह से वो काम होता है CCTV system का। I hope कि आपको ये सिस्टम पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा camera की ड्राइंग को किस तरह से रीड करते हैं। Camera से जो है पार्टिकुलर पार्टिकुलर जो है हर एक camera से डायरेक्ट केबल कनेक्ट होना होता है जो हमारा जो है patch panel तक और हमारे स्विच तक। तो ये चीज़ आपको क्लियर होना चाहिए कि हर एक camera से डायरेक्ट केबल आना होता है, कोई लूपिंग नहीं किया जाता है। और पावर जो है आजकल के जितने भी camera होते हैं वो उसमें पीओई पावर होता है, मतलब पावर ऑन ईथरनेट, मतलब कैट सिक्स केबल के थ्रू ही पावर camera को मिल जाता है। तो कोई एडिशनल पावर आज के डेट में camera को देने की कोई ज़रूरत नहीं होती हो, नहीं होती है। I hope कि ये video आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और video पसंद आए तो please like share and subscribe my channel. मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।